इस लेवल पर हम सेल करेंगे तो यह किस बैसेस पर गया और आपको लेवल सकेशे देखना है तो यह इस वीडियो में आपको बहुत आसन तरीके से जानने को मिलेगा तो वीडियो को पूरा देखिए क्यूंकि skip करने से बहुत ही important point मिस कर देंगे दोस्तो beginning time में आपको सिर्फ दिन का high, दिन का low और दिन का close जहां पर market ने जिस price पर close किया है उस price को भी आपको draw कर लेना है और जहां पर दिन भर में market रुका है, जहां से बार-बार market ने नीचे का या फिर उपर का moment दिया है ऐसे range को या फिर ऐसी जगह को भी आपको draw कर लेना है तो ये बहुत ही simple और आसान तरीका मैंने आपको बताया है कि आपको किन levels को अभी beginning time में importance देना है अभी ये levels आप 5 minute के chart पर भी देख सकते हैं, 15 minute के chart पर भी आप draw कर सकते हैं अच्छे से और daily के जो एक दिन की एक candle बनती है, उस chart पर भी आप अच्छे से draw कर सकते हैं ये daily की candle मैंने यहाँ पर लगा ली है, अभी ये candle हमारी 13 जन्वरी की है, Friday वाली तो Monday के लिए अगर हमें levels ड्रॉ करने हैं, तो यहाँ पर हम ऐसे कर सकते हैं, इस candle का ये high है, इस candle का ये low है, और इस candle का ये close point है मैं फिर से 5 minute का chart यहाँ पर लगा रही हूँ ये दिन भर में market ने कहां से नीचे का moment दिया है, या फिर किस price से market बार बार नीचे की तरफ आ रहा है, या फिर किस price से market बार बार उपर की तरफ जा रहा है तो अभी 13 जन्वरी को इस price से market बार बार नीचे आ रहा था, और 13 जन्वरी का ये सबसे जो low point है, जो low price का यहाँ पर हमने mark किया है, इस price से market ने लगातार उपर की moment भी है, इस price को market ने break नहीं किया है तो ये level भी हम draw कर लेंगे, और इस level को भी हम importance देंगे अभी मंडे की दिन हम देखेंगे कि इन levels पर market कैसे react करता है, दोस्तों, levels draw करने की ये सबसे आसान तरीका मैंने आपको बताया है, अगर आपको मेरा सिखाना अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like, share, comment जरूर करे, और ऐसी ही trading की बारिकां सीखने के लिए हमारे channel को आप subscribe करन हो, take care and good bye.